मिश्रा जी है यूपी से स्वागत है आपका हालो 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 हाल जी सर सवाल करिये उम्र कितनी है उनकी हां जी सर उम्र बता दीजे टीवी का वॉल्यू प्लीज कम कर लिजे पैरों में घुटनों में कमर में कहीं भी दर्द हो एक रॉ मैटेरियल जिसकी जिम्हेदारी आपकी है कि वह असली खरीद ले आजकल मैं देख रहा हूं जगा जगा पर लोग उसको नकली दे रहे हैं और उसको कहते हैं गॉन सियाओ। सियाओ कहते हैं काले गॉन को जई हम जाते हैं धुकान पर तो लोग एक काला सा गॉन तो दे लेते हैं लेकिन वह गौं सियाओ नहीं होता बलके वह ऐल्वा होता है एल्वा चमकता है शीशे की तरह तो गौन सिया लेना है असली लेना है अगर आपको ये चाहिए कैसा होता है तो मेरे फेजबुक या यूट्यूब पेज़ पर हकीम सुलिमान खान को पर देखे गौन सिया कैसा होता है सच करें आप बच्चे हैं जरूर साच कर पाएंगे और ये खरीद लें सौ ग्राम बस एक ग्राम मिलता है पंदरा सोला रुपे का और एक ग्राम एक दिन में दो बार खाना है आदादा ग्राम करके ये राव मिटेरियल है कच्ची दवा है गौन है गौन सिया ऐसा कहते है काला गौन भी कहते है असली ले लें अदादा ग्राम ममी को नाश्टे के बाद और खाने के बाद एक चमच शेहद में मिला कर खिला दिया करें नाश्टे के बाद और खाने के बाद ये सौ ग्राम खतम नहीं हो पाता कि आदमी का अच्छा होना मुम्किन है असली ले फाइदा उठाए और मम्मी का अशी ख्यार लगके उनको फाइदा मुम्किन है हर्यान से हैं नीलम जी स्वागत है आपका नमस्कार जी नमस्कार मैम सर मेरा ना लड़का है वो कहना है 17 साल का है उसकी उमर लंबाई नहीं बड़ रही और दूसरा सवाल ये है कि मेरी ना एड़ी के अंदर फिंगी निकड़वाई थी तो बहुत ज़्यादा कम उसकी मेज़े से ना बोज़त अजी कि नहीं सोगी साथ आट साल होगा उपरेशन बोल दिया था तो सारी ना से कमज़ोर होगी और उठा गठा बिल्कुल नहीं जाता ठीक बच्छे के पास शायद एक साल है लंबा होने के लिए नर बच्छे 18 साल तक 20 साल तक भी बढ़ते हैं वैसे 17 साल अच्छी उमर में आपने फोन किया, और भी पहले करते तो बहुत अच्छा था वे गाता है गान मौरिंगा सफेद याद रखे, असली ल hy लेना है गान मौरिंगा लेना है, सफेद वाला ही लेना है यह बर्फी जिसे रंका होता है जिसे मिठाईयों बर्फी होती है, लेकिन सफेद वाला ही लेना कोई पीला सा देने लगे नहीं ले कोई लाल रंका देने लगे नहीं ले असली जो होता है वो गौन मौरिंगा सफेद होता है तो एक ग्राम रोजाना पानी में मिलाकर दूद में मिलाकर या नारियल पानी में मिलाकर के साथ आप एक ग्राम बस खिला दिया करिए बच्चे को बच्चे को इससे तीन फाइदे हो सकते हैं उसकी लंबाई में फाइदा और उसकी बालों के लिए महिनाएं भी ले सकती है और अगर किसी को महासे या पिंपाज जिने कहते हैं वो निकलते हैं इन तीन चीजों में काफी फाइदा करता है और आप के लिए एक और गौन आता है इसे गौन सिया कहते हैं सिया कहते हैं काले को इसे आसान भाशा में काला गौन भी कह सकते हैं गौन सिया या काला गौन ये भी असली लेना जरूरी है इसमें भी बहुत नकल आती है इसलिए कर रहा हूं कि आप कहीं नुक्सान ना इठा लें इसलिए बार बार कहना पड़ता है असलिए लेना जरूरी है गौंसिया आप लें और आधा आधा गिराम आपको दो वार खाना है नाष्टे के बाद आधा गिराम इसे पौडर बना लें ये कच्चा रो मैटेरियल है कच्ची दवा कहते हैं इसे गौन्द की शकल में चिपकताब होते हैं इसलिए पॉडर बना लें और आधा गिराम एक चमश्यहद दों मिलाके खालें नाश्टे के बाद और ऐसे ही आधा गिराम रात को सोते समय ये अगर आप लगातार खाते हैं तो आपकी भी परिशानी अच्छी होना मुम्किन है जी हकीम साब जो लोग गौन सी और गौन मौरिंगा का इस्तमाल कर रहे हैं और जो हमारा इम्यूनिटी बूस्टर है चिल्गौजा गौन अगर वो उसका भी इस्तमाल करना चाहते हैं तो इन तीन गौन्दों का इस्तमाल एक साथ किया जा सकता है तीनों को एक साथ भी इस्तमाल कर सकते हैं लेकिन याद रहे के गौन मौरिंगा एक गौन बार में और गौन सीया अदादा गिराम पूरे दिन में दो बार खा सकते हैं और गौन चिलगोजा सिर्फ एक चुटकी 24 घंटे में एक बार ही का सकते हैं क्योंकि दुनिया का बहुत तेज तरीन गौन है और इम्मिनिटी के लिए अच्छा काम करता है तो बिलकुल दर्श को देखिए इस वाल मेरा इसलिए था क्योंकि जुतने भी गौन यहाँ पर इंट्रियूज करते हैं हकीम सहाब जिन से नुसके बनाया जाते हैं वो सभी बहुत तेज है और सबसे ज़्यादा तेज है चिल्गौसर गौन तो संभल के इसका इस्तमाल कीज़ेगा कितनी कौंटिटी में इस्तमाल करना है हकीम सहाब ने आपको बता दिया है इसका यहाँ जार मेरे के लिए नोटिस करे किया हूं मेरे आई ब्लों के लिए गोन मरिंगा ले लिए जाते हूं वार्यों मेरे साथ तूट रहा है, उसके तो मैंने गॉल मरेंगा लिया हुए सर, पस आइज के बार, आइज के बार क्यों तूट रहा है सर, वो मुझे पता नहीं चाल पा रहा है, सर उसके लिए पर नुक्ता बढ़ा दिये, चेकर और, सर दूसरा वशन मेरा ये, कि साथ जो पेइन होता है, उसके लिए नुसका, अच्छो देखिए, एक नुसका आप ले दीजे, सिर्का आता है, कलौन जी का, कलौन जी का सिर्का, दो चम्मच, छोटे चाय के चम्मच, एक गिलास पानी में डालें, और उसमें, एक चुटकी, सोडा, खाने का सोडा, जो आपके किचन में यूज होता है, मेठा सोडा भी कहते हैं, इसे एक चुटकी डालें, और रात को सोते समय पी लिया करिये, ये आपके दोनों परिशानियों के लिए है, और किश्मिश खाया करें, मुनका खाया करें, अंजीर खाया करें, ये जो ड्राइफ रूट है और अपने खाना पीना पॉस्टिक करें तो आप तंदरुस्त हो सकती है मुंबई से हैं हरी गुपता जी स्वागत है आपका अलो जी सर अलो हमार पीन सवाल एक मेडम जी सर बताइए किया है कि हमको हावा बहुत खुलता है और बाक साथ दिन पर आइसा होता है तो वो क्या है आपका नमख जो है जो घनिया है जनिया है यह सब खाते हैं हागे जी सुने लिया और क्या सवान और मेरे औरत का क्या है? टी-वी में सुनिये, आप हमसे बात करें, फोन पर तो क्या है कि वो धनिया और यह सब खा रहे हैं हम? आगे बोलिये, औरत का क्या है? गोली चुट गई उनकी जो दर्द की गोली खाते थे वो भी खाती है या चुट गई? रोज खाती है दर्द की गोली जो पहले खाती थी अब छोड़ दी या खाती है? खाती है तो दीकि इतने दिन में फाइदा होता है आप उनसे फिर से पूछें कितनी कम हो गई है दर्द की गोली चार महीने तो बहुत है इसके लिए तो अगर जो मैंने इतियात बताई है उस पर अगर अगर अमल नहीं कर रहे तो वो भी कराएं जैसे मैंने कहा है कि वेस्ट जो जाड़ू पहुंचा है या वजन उठाने का काम बिल्कुल ना करें और अगर उनको कुछ फाइदा है तो लगातार इस्तिमाल कर सकते हैं आप जो नुसका खा रहे हैं उससे गैस पास हो रही तो बहुत अच्छा है और एक चमच अरंडी का तेल जिसे कैस्टॉल आयल क कहते हैं मेडिकास तो पर मिलता है आप रोजान पीए एक चोटा चाय का चमच और उस पर खुब गरम गरम चाय आप पानी पी ले गरम तो आपको और ज्यादा फाइदा मूंपकिन है हमाच से हैं चेत्र राम जी स्वागत है आपका नमस्कार मेरम जी नमस्कार सर मेरको जी फैले दोरे आते से चे मिलए दॉयां काते हैं मेरको मिलगी के दोरे आते थे मिलए जवड़ा हो जाता था ठीक है और जी नमस्कार मेर वीकने सो फिर में बहुत जादा पेले तक पेल के दौब्लम हो भी ए अच्छा हमारा कोई नुस्खा ले रहे हैं आप क्या सर आप कोई नुस्खा अपना रही है हकीम साहब का अच्छा दिखिए सबसे अच्छा दौरे या मिर्गी का इलाज ऐलो पैट में है आप वो दवाईयां छोड़ें नहीं लगातार लेते रहें जब तक आपके डॉक्टर आप से कहते हैं लेकिन उसकी मदद के लिए आप एक नुस्खा ले सकते हैं देखिए आवला धनिया और सौफ ये तीन चीज़ों का पाउडर बनाएं हम वजन लेकर यानि सबकी मात्रा एक सी हो सौसो ग्राम लेना तीन चीज़ां सौसो ग्राम इसका पाउडर बना लें और एक चंमच इसको रात को सोते समय खाया करें और एक चुटकी में जितना नमक जैतुन आया नमक जैतुन एक ऐसा विशेष नमक है जो स्वाद में नमकीन नहीं होता वो एक चुटकी दू गिलास पानी में डाल है, एक गिलास में ने दू गिलास पानी में टिक्स हो जाता है आसानी से और यह नमकीन भी नहीं होता पानी का सवाद भी नहीं भी बदलता एक चम्मच वो जो पौडर मैंने आपको बनाने हो कहा वो खा कर ये पानी दो गिलास पीलिया करें और डॉक्टरों की दवा जारी रखें और हम से संपर्क में रहें अपना फाइदे के बारे में हमें हर महीने दो महीने में बताते रहें तो बिल्कुल सर हर एक उस बात पर गौर करिएगा जो हकीम साहब ने अभी आपको यहां पर बताई है क्योंकि देखे आपका ठीक होना बहुत जरूरी है और जैसा कि हकीम साहब ने कहा है कि डॉक्टर्स ने जितनी भी मेडिसिन आपको बताई है वो आपको बिल्कुल नहीं छोड़नी है देखियो उसके साथ साथ आप नुसका अपना सकते है कोई side effect किसी भी नुसके का नहीं होता है कोई भी raw material आपको कोई side effect नहीं देता है अगर आप हर एक नुसका वैसे ही अपनाते हैं जैसे बताया चाता है आप लोग भी हकीम साहब से बात कर सकते हैं कीमती नुसके जान सकते हैं ऐसे नुसके जो आपको कहीं सर्च करने पर भी नहीं मिलेंगे बेशक आप लोग गुगल पे जाके सर्च कर सकते हैं आपको नहीं मिलने वाले हैं क्योंकि अपने अनुभवी नुसके हर एक वो नुस्का जो आपको इतना पाइदा पहुंचाता है कि आप खुद यहाँ पे कॉल करके बताते हैं कि बस अब हम यही नुस्के आगे भी अपनाएंगे अगर हमें कोई रोग हो जाता है तिक विश्वास रखिएगा कि हमें ठीक होना है सदे आपका यहाइभी आप लोग बेहतर हो सकते हैं कारीक्रम लाइव दर्ष को लाइव आप लोग हमारे साथ जुर सकते हैं अगले गॉलर है स्वागत है आपका स्वागत है सर आपका दो बास्कार जी नम्शकार आपको नाम क्या है मेरा नाम नैन सिंग, हकीम थाप को भी आता जैहिन स्वागत नैन सिंग जी मैं 74 एर का हूँ यह मेरे सिर्में जो है ना खुजरी सी दापर से वह रहे हैं बहुत कई महने होगे बलकिन सिर्में खुजरी लगती है और ताने ताने से होते हैं मोटे मोटे जैसे जितनी वह खाली उपर आदे रहा थी ठीके कोई दवा खा रहे हैं क्या दवा उसके लिए मैं अल्शी और गोंत मोरिंगा करी बता ले आपने वो और अल्शी और खाने वाला शोड़ा एक चुट्टी भर और दवा क्या हो जाए उसके लिए क्या हो एक खुट्रीज लगती है और यह हो जाता है दूसरा दूसरा मेरा यह मिसेज को मैं कई दिन से दवा खिला रहा हूँ जिस्की स्पिन डिजीज जो होगी जिसमें बहुत बहुलिंगा सपेश और अल्टी और आवला लिजीज मिलागे और वो कुछ खलर तो चेंज हो गया लेकिन उसमें इतने दिन तक और खिलाना मड़ेगा जब तक अभी थोड़ा सब चेंज हुआ लेकिन वे थी है वो जा उसमें परेश क्या करना ते यह परेश को नहीं हो रहा ते हैं गड़बाना ठीक है जब परेश करने की ज़रूत नहीं है और इसकिन का रंग चेंज हो रहा है यह आसानी अच्छी बात है यूनानी तोड़ा देर में फायदा करती है सहीं वाले रोग इसे पूरा कर पाते हैं और यह आप देते रहें पानी से दें या कम चर्बी के दूस से दें और आप भी लेते रहें जो नुस्खा ले रहें और आप अपने सर में जो हमारी महिलाएं देखिए पतनी भी आपके ऐसा जरूर करती होगी के दूद की मलाई जमा करकर के घी निकाल लेते हैं वो घी अपने सर में लगाया करें और दो चार घंटे लगा रहें और फिर आप गुसल कर लें नहा लें इसनान कर लें तो दो चार महीने लगातार इस्तामाल लाजमी है युनानी में अगर पहले भी फायदा हो जाएं त और यकीन आप मजबूत इंसान होंगे या रहे होंगे मैं दूआ करूँगा कि भगवान आपको जल्दी अच्छा कर दें जी